नमस्कार दोस्तों, मैं विजयपाल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने channel simple maths for you में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि mathematics की नॉलेज को आप सभी तक पहुंचाने के लिए हमने ये चैनल बनाया है और आप सभी के प्यार भरे सहयोग से हम अपने इस उद्देश्य में कामयाब हो रहे हैं और आप तक mathematics की नॉलेज को पहुंचा रहे हैं। तो चलिए इसी सिलसिले में mathematics के ही नॉलेज को शेयरिंग करने के सिलसिले में हमने हमारे चैनल पे जो वीडियो सीरीज अभी स्टार्ट कर रखी है वो है sets. और sets के बारे में मैंने आपको जो बेसिक नॉलेज थी वो सारी लगभग मैं अपने पिछले सात लेसन्स में करा चुका हूँ, ठीक है। और अभी उसके बारे में कुछ एडवांस नॉलेज और है जो हम कंप्लीट करेंगे हमारे आने वाले वीडियोज़ में। लेकिन उससे पहले मैं आज एक बुक के अकॉर्डिंग, जो सीबीएसई की बुक आती है sets की, जो इलेवेंथ क्लास की है, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको एक बार sets जो भी हमने पढ़ा है सात लेसन में उसके अकॉर्डिंग आपको एक बार रिवाइज करा देता हूं, ताकि जो बुक्स के अकॉर्डिंग है, जो डेफिनेशंस के अकॉर्डिंग है, जो वर्ड्स के अकॉर्डिंग है, वो आपको एक बार पता लग जाए। तो आज का ये वीडियो बहुत ही शानदार, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, तो आप इसे बिल्कुल देखिएगा। बुक्स के साथ साथ मैं आपको ये पढ़ाऊँगा, ठीक है। sets यानी समुच्चय जो हम पढ़ते हैं वो सबसे पहले हम देखते हैं इसका इंट्रोडक्शन। ये सारी बातें मैंने आपको बता रखी हैं पिछले वीडियो में, मैं बस अब हम उसको जो बुक्स के अकॉर्डिंग है वो यहाँ पे पढ़ लेंगे और इसमें हमें कई नई बातें भी सीखने को मिलेंगी, क्योंकि हम कॉन्सेप्ट तो समझ लेते हैं लेकिन बुक्स के अंदर जो कई बातें इंपॉर्टेंट लिखी होती है वो भी हमें समझनी ज़रूरी है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं introduction. The concept of set serves as a fundamental part of the present day mathematics, यानी आजकल जो है कॉन्सेप्ट जो है सेट का वो एक फंडामेंटल mathematics है, यानी आपको mathematics के बड़े टॉपिक्स करने के लिए जो फंडामेंटल है, जो बेसिक है, वो sets आपको काम आएगा, ठीक है। Today this concept is being used to almost very branch of mathematics. Sets are used to define the concept of relationship function, यानी आजकल ये जो है वो mathematics की हर ब्रांच में इसका यूज़ होता है, यानी आप किसी भी ब्रांच में बड़ा काम करोगे तो आपको जो sets है वो फंडामेंटल के रूप में काम आएंगे, और रिलेशंस एंड फंक्शन का जो कॉन्सेप्ट है वो समझने के लिए आपको सेट समझना बहुत ज़रूरी है। रिलेशनशिप क्या होते हैं, फंक्शंस क्या होते हैं, ये हम हमारे आने वाले डिस्क्रीट mathematics के वीडियो में पढ़ेंगे। द स्टडी ऑफ जियोमेट्री, ठीक है, अब यहाँ देखो क्या साफ साफ लिखा हुआ है, the study of geometry, sequences, probability etcetera requires the knowledge of set, यानी आपको ये सब चीज़ें अच्छी तरह पढ़ने के लिए sets की जो नॉलेज है वो आपको बिल्कुल अच्छी तरह होनी चाहिए। आगे चलते हैं। The theory of sets was developed by German mathematician Georg Centor, यानी एक जॉर्ज सेंटोर करके जर्नल जर्मन मैथमेटिशियन थे जर्मनी के, 1845 से 1918 तक इनका कार्यकाल जो जीवन है वो रहा। He first encountered was sets which working on problems on trigonometric series.
उन्होंने प्रॉब्लम ऑन ट्रिग्नोमेट्रिक सीरीज के साथ काम करते हुए जो sets है उसको खोजा। In this chapter we discuss the some basic definition of operations involving set, यानी इस चैप्टर में हम क्या करेंगे, बेसिक डेफिनेशन और जो ऑपरेशन के बारे में वो हम पढ़ेंगे। तो ये था sets का इंट्रोडक्शन। अब चलते हैं आगे, sets and and their representation. तो sets और इसके रिप्रेजेंट को के बारे में हमने पढ़ रखा है हमारे पिछले लेसन में, बुक के अकॉर्डिंग देखते हैं। यानी इसके अंदर आपको पता लगेगा कि sets क्या होते हैं और उसका रिप्रेजेंटेशन अपन कैसे करते हैं। In everyday life we often speak collections of object of a particular kind, such as a peak of a pack of cards, crowd of people, a cricket team. यानी हम अपने जीवन में कुछ एक तरह की चीज़ों की बातें करते रहते हैं, जैसे ताश खेलते समय ताश का एक पैक, क्राउड ऑफ पीपल लोगों की भीड़, एक cricket team. In mathematics also we come across collections, for example of natural number, point, prime number etcetera. यानी हम mathematics में भी क्या करते हैं, नेचुरल नंबर की बात करते हैं, पॉइंट्स की बात करते हैं, प्राइम नंबर की बात करते हैं और अलग अलग तरीक़ों से हम कई तरह के कलेक्शंस की बात करते हैं। तो ये जितने भी कलेक्शंस हैं, ये सारे कलेक्शंस हमारे क्या कहलाते हैं, सेट कहलाते हैं या समुच्चय कहलाते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दिखे हैं। We examine the following collection, हम इन कलेक्शंस की बात करते हैं। देखिए ये सारे कलेक्शन आपने सुने हुए हैं, लेकिन यहाँ पर अब हम इसको sets के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे कि sets इसमें बनता है या नहीं। फर्स्ट है odd natural number less than ten, यानी आपको अगर दस से कम ओल्ड नेचुरल नंबर लेने हो तो आप क्या क्या लोगे, एक तीन पाँच सात नौ, मतलब ये ऑड नंबर है और नेचुरल है और दस से कम है। <clears throat> तो यहाँ पर पांच वैल्यूज़ का हमारे पास क्या बन गया, सेट बन गया। इसी तरह से the rivers of India, India में जितनी भी रिवर्स है उनका सेट। इसी तरह से the vowels in English alphabet, जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट है उसके अंदर जो वोवल्स होते हैं वो, यानी ए ई आई ओ यू, ये भी एक सेट बन गया। वेरियस काइंड ऑफ ट्राइंगल्स, अलग अलग तरह के जो ट्राइंगल्स हैं उनका भी एक सेट बन गया। Prime factors of two one zero, यानी दो सौ दस के जो अभाज्य गुणनखंड होंगे उनको जब आप डिवाइड करोगे तो जो अभाज्य गुणनखंड आते हैं बेसिक जो प्राइम फैक्टर, उनका जो सेट होगा वो भी क्या हो जाएगा, एक सेट हो जाएगा। उन जैसे टू थ्री फाइव सेवन इस तरह के जो प्राइम फैक्टर आएंगे उन, वो उनका जो कलेक्शन है वो भी क्या हो जाएगा, एक सेट। इसी तरह से द सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशन, एक इक्वेशन दे रखी है, इसके जो सॉल्यूशन आएंगे मतलब एक्स की जो वैल्यू आएगी टू और थ्री, ये भी क्या हो जाएगा, एक सेट हो जाएगा टू और थ्री का। तो इस प्रकार से सेट क्या होता है आपको देखना है कि किसी भी वस्तुओं का, किसी भी संख्याओं का, किसी भी चीज़ों का जो कलेक्शन होता है, जो जिसमें कोई ना कोई रूल लगे, जो एक प्रकार के हों, उनको हम क्या बोलते हैं, सेट बोलते हैं। We note that each of the above example is well defined collection of object, यानी कि ये चीज़ जरूरी है, well defined collection of objects, यानी कि जो भी हम सेट देख रहे हैं वो एक वेल डिफाइंड कलेक्शन होना चाहिए ऑब्जेक्ट्स का। वेल डिफाइंड का मतलब है कि वो अच्छी तरह आप उसे डिफाइन कर सको, ठीक है। तो वो क्या कहलाता है, हमारा sets कहलाता है।
उसके बाद the sense that we can definitely decide whether a given particular objects belong to a given collection और not. Well defined का मतलब यही है कि आप बता सको कि जो भी ऑब्जेक्ट है या जो भी आप एलिमेंट ले रहे हो वो उससे रिलेट करता है या नहीं करता, उसी को हम वेल डिफाइंड बोलते हैं। For example we can say that the river Niles, ये देखो लिखा हुआ है the river Niles does not belongs to the collection of rivers of India. यहाँ पे साफ साफ हम लिख सकते हैं कि जब हम रिवर्स ऑफ इंडिया का सेट लेंगे, यानी कि भारत की नदियों का जब हम समुच्चय बनाएंगे, तो उसमें नील नदी जो है, नील नदी कहाँ है, भारत में नहीं है, विदेश में है, तो मिस्र में है, तो वो भारत में नहीं है, तो जो नील नदी है वो इसके अंदर जो है इसका एलिमेंट नहीं होगी। तो ये हमें साफ साफ पता है, क्योंकि यहाँ पर हमने लिखा है रिवर्स ऑफ इंडिया, ये एक वेल डिफाइंड है कि जो नदियाँ हमें लेनी है वो इंडिया की ही लेनी है, तो उसके अंदर बाहर की जो नदी है नील नदी, वो इंडिया की नहीं है, मिस्र की है, तो वो इसमें नहीं आएगी। तो हमें साफ साफ पता लग रहा है। On the other hand the river Ganga does belong to this collection, जैसे गंगा नदी है तो गंगा नदी इंडिया की है, तो वो इस sets के अंदर आएगी। तो इस प्रकार हमें देखते ही पता लग रहा है कि जो सेट हमने लिया है वो वेल डिफाइंड है, क्योंकि उसके जो एलिमेंट है वो हम देखते ही बता सकते हैं कि वो उसके अंदर है या नहीं। तो इसी को हम बोलते हैं वेल डिफाइंड कलेक्शन। ठीक है, चलते हैं आगे। We give below a few more examples to sets. अब कुछ और एग्जांपल देखते हैं। यहाँ देखो एन, एन है natural number, the set of all natural number, यानी जितने भी नेचुरल नंबर है उनका जो सेट होता है उसको हम डिनोट करते हैं एन से। ये जितने भी एन जेड क्यू है ये सब आपको याद रखने हैं, ये आगे आपके जरूर बहुत काम आएंगे। मैंने अपने वीडियोज़ में भी बता रखे हैं यहाँ पर, और आप एक बार देख लीजिए। एन जो होता है वो होता है set of all natural number, यानी प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय एक से लेकर अनंत तक। जेड होता है सेट ऑफ ऑल इंटीजर्स, यानी सभी इंटीजर्स का कलेक्शन। इंटीजर्स होते हैं पूर्णांक, चाहे वो प्लस के हों, चाहे माइनस के हों, चाहे जीरो हों। ठीक है, फिर होता है Q, the set of all rational number, जितने भी परिमेय संख्याएं हैं, बट्टे वाली जो संख्याएं हैं, उन सब का जो कलेक्शन होता है वो होता है हमारा क्यू। उसके बाद R, the set of real numbers, यानी जो आर होता है वो सभी रियल नंबर्स का सेट है। रियल नंबर का मतलब होता है वास्तविक संख्याएं, जिसके अंदर नेचुरल, होल नंबर, इंटीजर्स ये सब आ जाती है। फिर आता है Z plus, the set of all positive integers. अब यहाँ पे देखो जो जेड था वो क्या था, जेड था इंटीजर और जेड के ऊपर प्लस लग गया, इसका मतलब हमें केवल पॉजिटिव वैल्यू लेनी है, तो जेड प्लस क्या हो गया, the set of all positive integers, यानी इसमें हमें पॉजिटिव वैल्यूज ही लेनी है, नेगेटिव वैल्यूज नहीं लेनी है। ठीक है, उसके बाद है क्यू प्लस, क्यू था रेशनल नंबर का, तो क्यू प्लस क्या हो गया, the set of all positive rational numbers, जिसके ऊपर प्लस लग गया उसमें हमें सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू का सेट लेना है। इसी तरह से आर प्लस रियल नंबर में ओनली पॉजिटिव लेना है, तो वो सेट क्या कहलाएगा हमारा R plus, the set of all positive real number. The symbol of the special set given above will be refer to the throughout the text, यानी ये कुछ सिंबल है एन जेड ओ, तो ये सिंबल आपको याद रखना है। उसके बाद चलते हैं आगे। Again the collection of five most renowned mathematician of the world is not well defined because एक A criterion of determined mathematician is most not vary from person to person, thus is not well defined collection. यानी यहाँ पर ये कुछ बता रहा है कि कई बार अलग अलग जो वैज्ञानिक होते हैं वो बताते हैं कि कुछ कई मतलब कई प्रोस्पेक्ट में जो कलेक्शन होता है उसका वेल डिफाइंड नहीं होता, तो उसको हम वो इसमें नहीं बोलते। We shall say that a set is well defined collection of object, यानी आपको अगर सेट लेना है तो वो वेल डिफाइंड कलेक्शन होना चाहिए। कई बार क्या होता है कि कोई कलेक्शन वेल डिफाइंड नहीं होता तो उसको हम sets की श्रेणी में नहीं ले पाते, नहीं ले, नहीं लेना चाहिए उसको, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। चलते हैं आगे। The following points may be noted. कुछ आगे पॉइंट है। Objects, elements and member of a set are synonymous terms, यानी आप चाहे ऑब्जेक्ट कह दो, चाहे एलिमेंट्स कह दो, चाहे मेंबर्स कह दो, सेट में एक ही बात है, ठीक है। मैं कई बार एलिमेंट्स कह देता हूँ, कई बार अवयव कह देता हूँ, ऑब्जेक्ट कह देता हूँ, या आप मेंबर्स कह दो, तो तीनों में एक ही मतलब है, कोई अलग मतलब नहीं है। Sets are usually denoted by capital letters A B C X Y Z, यानी जो भी sets हैं उनको आप हमेशा कैपिटल लेटर से डिनोट करोगे, ये बात आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। उसके बाद है the elements of a set are represent by small letters, यानी सेट के जो एलिमेंट हैं उनको आप स्मॉल लेटर में रिप्रेजेंट करोगे। ये एक गुड अप्रोच होती है, एक अच्छा तरीका होता है सेट को लिखने का। यानी सेट का जो नाम है वो सब आपको लेना है कैपिटल लेटर में, और सेट के जो एलिमेंट्स हैं या जो मेंबर्स हैं उनको आपको लिखना है स्मॉल लेटर में, ठीक है। चलते हैं आगे। If A is an element of set A, यानी ए कोई एलिमेंट है सेट ए का, तो we say that A belongs to A. अब देखो यहाँ पर हमने देखा था कि जो हम सेट को लिखते हैं वो कैपिटल लेटर लिखते हैं, यानी ए हो गया सेट, और उसका जो एलिमेंट होता है उसको हम स्मॉल में लिखते हैं। तो यदि कोई ए एलिमेंट है जो कैपिटल ए सेट का एलिमेंट है तो उसको हम लिखेंगे A belongs to A. The Greek symbol element of epsilon is use to denote the phrase belongs to. अब यहाँ पर देखो ये एक सिंबल की बात की गई है, ये देखिए ये एक सिंबल आपको दिख रहा है, ये वाला, इस सिंबल का नाम है एप्सिलॉन, ठीक है। अब एप्सिलॉन क्या होता है? एप्सिलॉन एक तरह का सिंबल है, ये ग्रीक भाषा की एबीसीडी है, वहाँ से हम सिंबल लेते हैं क्योंकि ग्रीक भाषा में सबसे ज़्यादा जो अल्फ़ाबेट होते हैं वो होते हैं। तो इस सिंबल का नाम तो एप्सिलॉन है, लेकिन यहाँ पर इसका यूज़ होता है बिलोंग्स टू। तो यहाँ पर हम लिखते हैं ना ए बिलोंग्स टू ए, तो ये बिलोंग्स टू लिखने की जगह हम क्या करेंगे, सीधे यहाँ पे ये लिख देंगे we write A L A is belongs to A. तो यहाँ पर हम इसको पढ़ेंगे A is belongs to A. अब इसको कई जगह मैंने एलिमेंट्स ऑफ भी बोला है, तो आप इसको एलिमेंट ऑफ भी बोल सकते हो कि A is element of A, ये क्योंकि आप इसको बिलोंग्स को एलिमेंट्स भी बोलते हो, तो आप इसको इज बिलोंग टू बोल सकते हो या एलिमेंट ऑफ बोल सकते हो। इसका मतलब है कि जो ए सेट है उसके अंदर ए एक एलिमेंट है, ए एक उसका मेंबर है। If B does not an element of set A, we write B is not element of A. अब यहाँ पर देखो एप्सिलॉन को क्रॉस कर दिया, तिरछी लाइन से काट दिया, इसका मतलब वो बिलोंग्स टू नहीं है, यानी वो उसका एलिमेंट नहीं है। तो यदि कोई एलिमेंट है बी जो किसी सेट से रिलेटेड नहीं है, जैसे B is not element of A, तो हम उसको इस तरह से लिखेंगे और उसको पढ़ेंगे B does not belongs to A या B is not element of A, ठीक है। तो ये आपको दो सिंबल याद रखने हैं, एलिमेंट का और एलिमेंट ऑफ का, जो एप्सिलॉन है ग्रीक भाषा से लिया है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं आगे।
In the set V of vowels in the English alphabet, अब जैसे इंग्लिश अल्फ़ाबेट जितने भी हैं ए ई आई ओ यू, उसके जो वॉवल्स हैं उनका सेट है जो जिसको नाम दिया हमने कैपिटल वी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे small a is element of V but B is not element of V, क्योंकि ए ई आई ओ यू जो ये वॉवल्स हैं उसमें ए आता है बी नहीं आता, तो यहाँ पे B is not element of V हो जाएगा। In the set of P prime factor of thirty, अब यदि हमने एक prime factor of thirty, thirty जो वैल्यू है उसका हमने प्राइम फैक्टर का एक सेट लिया है जिसको नाम दिया है पी, तो इसके अंदर क्या आएगा, थ्री आएगा और फिफ्टीन, थ्री आएगा, फाइव भी आएगा, लेकिन फिफ्टीन जो है उसका प्राइम फैक्टराइजेशन नहीं होगा, क्योंकि थर्टी का फिफ्टीन जो होता है वो फैक्टर तो होता है लेकिन यहाँ पे प्राइम फैक्टर नहीं होता, प्राइम फैक्टर नहीं होता, इसका मतलब फिफ्टीन जो है वो पी का एलिमेंट नहीं होगा, लेकिन तीन प्राइम फैक्टर होता है तो ये तीन इसका एलिमेंट होगा। प्राइम फैक्टर का मतलब हो गया अभाज्य गुणनखंड, ठीक है। उसके बाद है method. There are two method to represent a set. दो तरह के मेथड होते हैं किसी भी सेट को रिप्रेजेंट करने के, लिखने के, ठीक है। क्या होते हैं, पहला होता है रोस्टर और टेबुलर फॉर्म, आप उसको रोस्टर तरीके से या टेबुलर तरीके से लिख सकते हो। दूसरा है Set Builder form, आप उसको जो डेफिनेशन फॉर्म है Set Builder है उस तरीके से आप उसको लिख सकते हो। दोनों तरीके अभी हम यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले आओ in roster form, all the elements of a set are listed. जब आप roaster form में लिखते हो तो जितने भी एलिमेंट हैं उसको आप लिस्ट बना के लिख दो, कोमा लगा लगा लिख दो। The elements are being separated by commas, यानी बीच में आप कोमा लगा के उनको सेपरेट कर सकते हो। And are enclosed within braces, ये इनको करली ब्रेसेस बोलते हैं या मंझला ब्रैकेट हिंदी में आप बोल सकते हो। तो roaster form में आपको ध्यान रखना है, या टेबुलर फॉर्म जो होती है उसके अंदर आपको क्या करना है, जितने भी एलिमेंट है सबको आप कोमा लगा लगा के लिख दो और दोनों को इस तरह के करली ब्रैकेट में बंद कर दो, बीच में कोमा लगा के लिख दो। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए देखते हैं, the set of all even positive integer less than seven, यानी आपको सात से कम सारे पॉजिटिव इंटीजर लेने हैं तो क्या होंगे, इवन पॉजिटिव इंटीजर लेने हैं तो सात से कम तो हो गए एक से छः, लेकिन इवन लेने हैं तो दो चार और छः, तो इनका जो roaster form आएगी वो ये आ जाएगी दो चार और छः, तीनों को कोमा लगा लगा हमने लिख दिया और दो इनको क्या किया, जो करली ब्रेसेस है मंझला ब्रैकेट उसके अंदर बंद कर दिया, ठीक है। Next, some more example of representing set roster form are given below. कुछ और एग्जांपल दे रखे हैं, देख लेते हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा आप sets के एग्जांपल देखोगे आपकी जो डेफिनेशन है, आपके जो कॉन्सेप्ट है sets को लेके, वो और ज़्यादा क्लियर होते जाएंगे। कई बार जब हम ज़्यादा एग्जांपल देखते हैं तो हमारे मन में आता है कि यार क्या है, देख तो लिए एग्जांपल, एक दो देख ली वही बात है। नहीं, जितने ज़्यादा आप एग्जांपल देखोगे उतनी ज़्यादा आपकी जो क्लियरेंस है वो बढ़ती जाएगी, ठीक है। चलिए चलते हैं, देखते हैं एग्जाम्पल और। The set of all natural number which divide forty two is, यानी जो फोर्टी टू से डिवाइड हो जाते हैं ऐसे जितने भी वैल्यूज़ हैं उनका सेट आपको लेना है, तो यहाँ पर आप क्या लोगे, एक दो तीन छः सात चौदह इक्कीस बाईस बयालीस, ये सब, ठीक है। और इनको कैसे कर दिया, करली ब्रैकेट्स में बंद कर दिया। जितने भी एलिमेंट हैं सबके बीच में कोमा लगाया और इनको करली ब्रैकेट्स में बंद कर दिया। ये होगी आपकी roaster form, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात मैं आपको बताना चाहूँगा थोड़ी सी अलग। ये देखिए हमने ये एग्जाम्पल दिया था, यहाँ पर थर्टी के लिए हमने पंद्रह एलिमेंट नहीं था, लेकिन यहाँ पर फोर्टी टू के लिए जो है वो इक्कीस एलिमेंट है। जब किसमें भी वही बात थी, थर्टी का हाफ था पंद्रह, जबकि यहाँ पर है और यहाँ पर नहीं था। ऐसा क्यों बता सकते हो? ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर हमने लिया है प्राइम फैक्टर्स। प्राइम फैक्टर्स वो होते हैं जो और किसी से डिवाइड ना हो सके, लेकिन यहाँ पर हमने सिर्फ मेंबर्स विच डिवाइड लिखा है, यहाँ पर हमने प्राइम फैक्टर नहीं लिया। तो जब प्राइम फैक्टर नहीं होता तो वो किसी से भी डिवाइड हो सकता है, जब प्राइम फैक्टर होता है तो फिर हमें वही लेना है जो बाकी किसी से डिवाइड ना हो, प्राइम फैक्टर हो, ठीक है। इसलिए यहाँ पर यह है। तो जितने भी एलिमेंट है सबको कोमा लगाओ और करली ब्रेसेस में बंद कर दो। चलते हैं उसके बाद नेक्स्ट। अब देखिए ये जो ब्लू डब्बे में आपको दे रखा है ना, ये एक अलग तरह का एग्जांपल है, एक नोट है, इसको मैं थोड़ा बाद में बताऊंगा। और ये जो दूसरा ब्लू कलर का आप देख रहे हो ये भी एक तरह का नोट है, ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। उससे पहले हम जो बीच का एग्जाम्पल है बी और सी वो कर लेते हैं। बीच का एग्जाम्पल क्या है, B the set of all vowels in English alphabet A I O U. तो देखो जो इंग्लिश अल्फ़ाबेट का था उसको हमने ए आई ओ यू जो है सबके बीच में कोमा लगाया और करली ब्रेसेस में बंद करके लिख दिया। उसके बाद the set of all natural number is represented by एक तीन पाँच, ये यानी जितने भी नेचुरल नंबर हैं एक से लेकर इन्फिनिट तक, उसमें से ऑड नेचुरल नंबर, तो ऑड का मतलब होता है विषम, यानी एक तीन पाँच। अब यहाँ पे देखो ये नहीं लिखा हुआ किससे कम, तो हमने एक लिखा, तीन लिखा, पाँच लिखा, अब इसके आगे सात नौ ग्यारह चलते ही रहेंगे। तो जब इस तरह से हो कि आपको जित कहाँ तक चलेंगे पता नहीं हो, तो आप इस तरह से कोमा लगा के डैश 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 करके छोड़ सकते हो। इस डैश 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 का मतलब है कंटिन्यू सो ऑन आगे तक चलते रहेंगे। और फिर थोड़े से तीन चार डॉट लगा के आप इसको क्या करो, करली ब्रेसेस को बंद कर दो। तो जितने एलिमेंट हमें पता थे वो हमने लिख दिए कोमा लगा के, जो नहीं पता थे या जो आगे कंटिन्यू चलते जाएंगे, अब सारे तो लिख नहीं सकते इन्फिनिट तक, तो हमने उसमें क्या किया, कोमा लगा के आप डैश डैश करके उसको छोड़ सकते हो। The dots tell us the list of odd numbers continue identifying. यहाँ पे लिखा हुआ है ये जो डॉट आपने लगाए हैं, ये डॉट्स क्या, ये डॉट्स जो है क्या कहलाते हैं, tell us that the list of odd numbers continue identif indefinitely, यानी जो डॉट है इसका मतलब है जो नंबर है वो आगे कंटिन्यू अनंत काल तक चलते रहेंगे, ठीक है। अब ये नोट हम देखते हैं, इसके अंदर देखो लिखा हुआ है in roster form the order in which elements are listed is immaterial, यानी कि roaster form में आप जो ऑर्डर लिखते हो संख्याओं का, ठीक है, जैसे ये आपने लिखा एक तीन सात इक्कीस दो छः, ये इमैटेरियल होता है, मतलब इसमें ऐसा कोई आवश्यक नहीं है कि आप सात को पहले लिखो तीन को बाद में लिखो, अगर आपने आगे पीछे भी लिखा है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखो ये दो है, ये दो हमने बाद में लिख दिया, तीन पहले लिख दिया, सात बाद में लिख दिया और छः, सात पहले लिख दिया, छः बाद में लिख दिया, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। Thus the above set can also be represented एक तीन पाँच, यानी जो एलिमेंट है आपको वो सारे एलिमेंट रखने हैं, एलिमेंट कोई गायब नहीं होना चाहिए, लेकिन कोई एलिमेंट अगर पहले या बाद में रख रहे हो तो उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप उसको लिख सकते हो roaster form में, ठीक है। ये नोट ये कह रहा है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट जो नोट कह रहा है, it may be noted that while writing the set of roster form in an element is not generally repeated. यानी जब आप roaster form में लिखते हो, जब आप roaster form में एलिमेंट लिखते हो तो उसके जो एलिमेंट होते हैं वो रिपीटेड नहीं होते, नॉट जनरली रिपीटेड, सामान्यतः रिपीटेड नहीं होते। किसी कंडीशन में कोई अलग है तो हो सकता है, बाकी रिपीटेड नहीं होते। जैसे all elements are taken as distinct, सब एलिमेंट क्या होते हैं, अलग अलग होते हैं। मतलब यदि कोई सेट के अंदर एलिमेंट बार बार आ रहा है, दो बार आ रहा है, तो आपको उसको, उसको एक बार ही लिखना है, ठीक है। For example the set of letters forming word school, school के अंदर जितने भी वर्ड, जितने भी लेटर काम में आ रहे हैं उनके आपको सेट बनाना है। तो स्कूल के अंदर एस आ रहा है, सी आ रहा है, एच आ रहा है, ओ दो बार आ रहा है, तो यहाँ पर ओ को हम दो बार नहीं लिखेंगे, एक बार ही लिखेंगे, ठीक है। यानी ये जो सेट है ये हमने क्या लिया है, ये सेट हमने लिया है कि एक वर्ड है स्कूल, इस स्कूल वर्ड में जितने भी लेटर्स हैं उनका अपन को सेट लेना है। तो इसके अंदर जितने भी लेटर हैं S C H O L हमने लिख दिया। अब यहाँ पर ओ दो बार आ रहा है तो हम इसको दो बार ना लिख करके क्या लिखेंगे, एक बार ही लिखेंगे, ठीक है। और या फिर आप इसको आगे पीछे करके H O L C S ऐसे भी लिख सकते हो। तो ये लिखो चाहे ये लिखो, आगे पीछे लिखो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस आपको रिपीटेड जो है दो बार आ रहा है तो उसको एक बार ही लिखना है। Here the order of listing element has no recurrence, यानी कि जो इनका ऑर्डर है आगे पीछे लिखना उसका कोई मतलब नहीं है, आप इनको आगे पीछे लिख सकते हो, ठीक है। तो ये दोनों नोट आपको ध्यान रखने हैं। उसके बाद चलते हैं, ये तो थी हमारी roaster form. उसके बाद चलते हैं इन Set Builder form. देखिए Set Builder form में क्या होता है कि आपको एलिमेंट डायरेक्ट नहीं लिखना, आपको उसकी डेफिनेशन लिखनी है। All the elements of set possess a single common property which is not possessed by any element outside the set. यानी जो भी आप सेट लेते हो, एलिमेंट लेते हो सेट में, उनकी एक कॉमन प्रॉपर्टी होती है, कॉमन रूल होता है। तो आपको वो कॉमन रूल या कॉमन डेफिनेशन वो लिखनी है, आपको अलग अलग नहीं लिखना है। और कोई भी सेट का एलिमेंट उससे बाहर नहीं जाता। For example in the set of A E I O U, जैसे ये आपने लिखा है, तो इसमें all the element possess a common property, namely each of them is a vowels in English letter. यानी ये जो सेट है A E I, A E I O U, इनकी एक कॉमन प्रॉपर्टी है। क्या प्रॉपर्टी है, क्या इनका जो रूल है कि ये वॉवल्स हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट के, ठीक है। <clears throat> तो आप इसको यूँ लिख सकते हो, और इसमें एक बात और है, and no other letters possess this property, यानी कोई भी लेटर इस प्रॉपर्टी के बाहर नहीं हो जो इस सेट में हो। तो आप इसको इस तरह से लिखते, इसको इस तरह से लिख सकते हो, वी एक सेट है, एक्स यानी वी के अंदर एक्स है। ये जो कॉलम है इसको बोलते हैं सच दैट, यानी इस प्रकार की X is a vowels in English alphabet, यानी आपने एक तो ये सेट लिखा ए ए ई आई ओ यू, ठीक है, और एक आपने सेट लिख दिया ये, तो इन दोनों का मतलब एक ही है। ये आपने डायरेक्ट एलिमेंट्स को लिस्टेड करके लिख दिया यानी कि roaster form, और ये आपने as a definition as a rule के अंदर लिख दिया, तो ये आपकी कहलाती है Set builder form, जिसमें आपको सारे लिखने ना पड़े, आपने सिर्फ एक रूल लिख दिया, रूल के अकॉर्डिंग सारे आगे, ठीक है। अब यहाँ पर तो पांच ही एलिमेंट थे तो हम ये भी लिख सकते हैं, ज़्यादा ईजी रहेगा, लेकिन कई बार क्या होता है कि बीस पच्चीस सौ दो सौ एलिमेंट होते हैं, तो उस कंडीशन में हमें यही लिखना ज़्यादा बेटर रहता है इसकी बजाय, ठीक है। बाकी क्वेश्चन में कैसे भी आ सकता है। तो इसको हम पढ़ेंगे V is equal to X such that X is a vowels in English alphabet, ठीक है, ये है। It may be observed that we describe the element of set by using a symbol X. Any other symbol like letter Y Z could be used. यानी हमने यहाँ पे X लिया है तो इसका जरूरी नहीं है कि आपको X ही लिखना है, आप कोई भी लिख सकते हो, X लिख सकते हो, Y Z कुछ भी लिख सकते हो। Which is followed by a colon, जिसके आगे आपको इस तरह का कॉलन लगाना है। After the sign of colon rewrite the characteristic property possessed by the element of the set and then enclose the whole description within the bracket. यानी पहले आपको कोई भी एक लेटर लिखना है एक्स, और फिर उस एक्स के बारे में बताना है कि एक्स क्या है, उसकी प्रॉपर्टी आपको सारी लिखनी है और उनको करली ब्रैकेट्स में बंद करना है, ठीक है। यहाँ पर यह भी बात आपको लिखनी है कि the set of all X such that X is vowel of alphabet, यानी कि जो कॉलन का निशान था उसका मतलब है सच दैट, क्या मतलब है सच दैट। तो इस प्रकार से आपको ये लिखना है, ठीक है। अब इसके नीचे और भी इस तरह के एग्जाम्पल बता रखे हैं, ये जैसे ये देखिए A X, X is a natural number and ये, यानी ये आपको डेफिनेशन दे दी कि ये जो सेट ए है इसके अंदर एक्स क्या है, एक्स एक नेचुरल नंबर है और एक्स की वैल्यू तीन और दस के बीच में है, मतलब तीन से तो ज़्यादा है और दस से बीच में है। तो इसको आप लिखोगे the set of all X that X is a natural number and X lies between three and ten. तो या तो आप इसको इस तरह से लिख दो डेफिनेशन में, या अगर आप इसको roaster form में लिखोगे तो आप क्या लिखोगे, ये नंबर क्या होंगे जो नेचुरल नंबर है और तीन से दस के बीच में है, तो क्या होंगे, चार से लेकर नौ तक, चार छः पाँच, चार पाँच छः सात आठ नौ, तो ये सारे एलिमेंट इसको डिनोट करेंगे। तो आप इस तरह से इसको लिख सकते हो। उसके बाद if you denote the set describe A B and C above in roster form A B C respectively, then A B C can also be represent in set form as below. यानी हम उनको अलग अलग जो सेट है ए बी सी पहले जो हमने एग्जाम्पल लिए उसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, जैसे X is a natural number,
पहले हमने एक एग्जांपल लिया था उसके अंदर सभी को डिवाइड थे, तो हम उसको इस तरह से लिख सकते हैं। एक हमने वोवल्स लिया था तो हम इसको लिख सकते हैं Y is a vowels of English alphabet और Z is an odd number natural number ये लिख सकते हैं।
अब यहाँ पर देखो इसमें एक्स लिया, इसमें वाई लिया, इसमें जेड लिया, आप कुछ भी लिख सकते हो।
तो इस प्रकार से ये थी Set Builder form और roaster form, दोनों यहाँ पे हुई कंप्लीट। अब नीचे कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, आज के वीडियो में तो हम ये नहीं करेंगे, वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, और नेक्स्ट वीडियो में ये एग्जाम्पल भी मैं आपको समझाऊंगा। तो यहाँ तक वीडियो में जो भी है आपने पढ़ा, एक बार इस वीडियो को दोबारा देखिए और अपनी बुक है उस बुक को भी आप देख के उससे समझिए। कोई भी जो बात है वो रहनी नहीं चाहिए, क्योंकि भले ही हमें सेट पूरा आता है लेकिन अगर एक बात भी सेट के अंदर से छूट गई तो ध्यान रखना क्वेश्चन उसी के अंदर से बनेगा। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और मिलते हैं बहुत जल्द। वीडियो में किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में। अगले वीडियो में मैं आपको यहाँ से एग्जाम्पल से वापस से कराऊंगा। धन्यवाद आज के वीडियो के लिए। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए और अपने सभी दोस्तों के इस वीडियो को शेयर कीजिए। धन्यवाद।